हेलो फ्रेंट्स, वेलकम टो आई चैनल स्टडी फोर यू सो गाईज, आज के इस वीडियो आप लोग देखने वाले हैं जो आपका SSC MTS का एक्जाम होने वाला है एक सीतंबर से लेकर 14 सीतंबर तक उसके लिए top most important questions को जो है इस वीडियो में discuss करने वाले हैं तो जो भी candidates इस बार SSC MTS का एक्जाम देने वाले हैं मैं आपको 100% ये guarantee देता हूँ कि आपके SSC MTS के एक्जाम में यहां से प्रेस्टन जरूर पूछे जाएंगे तो वीडियो को जो है last तक जरूर देखेगा और आपसे request करता हूँ अभी तक आपने मेरे चैनल को अगर subscribe नहीं किया है तो SSC MTS exam से related पलपल की update के लिए चैनल को subscribe जरूर कर दिजेगा और बगल में आपको एक bell icon यानि घंटे का निशान भी दिख रहोगा तो आप उसे भी जरूर प्रेश कर दिजेगा तो चलिए वीडियो को start करते हैं आपका पहला question है कि in which year did तेलांगना become the 29th state of India यानि तेलांगाना जो है भारत का 29 राज्य ये जो है किस वर्स बना था तो देखे मैं आपको बता दू कि 2 June 2014 को जो है तेलांगना आंधर परदे से अलग होकर जो है ये भारत का 29 राज्य बन गया था तो 2014 आपका यहाँ पर correct answer होगा next question आपका यहाँ पर है कि which among the following states has the highest representation in the लोकसभा यानि निम्न लिखित राज्यों मेंसे जो है किसका लोकसभा में उस्तम प्रतिनी धितु है तो देखे मैं आपको बता दू कि लोकसभा की जो सबसे ज़्यादा सीटों की संख्या है ना वो उत्तर पर्देश राज्जी में है उत्तर पर्देश में लोकसभा की सीटों की संख्या कितनी है तो यह आपका 80 है तमिल नाडू की बात कर ले तो तमिल नाडू में जो लोकसभा सीटों की संख्या है वो आपका 39 है आंदर पर्देश और राजस्थान में लोकसभा सीटो या आपको ध्यान में रखना है और देखें लोक सभा को जो है आपका सदन का नीमने सदन भी कहा जाता है यानि नीचला सदन भी जो हो कहा जाता है और राज्ये सभा जो होता है और मैं आपको बता दू कि लोक सभा का जो कारिकाल होता है ये पांच वर्सों का होता है और लोक सारे फैक्ट जो आपको ध्यान में रखना नेक्स्ट कोशा आपका यहां पर है कि इन विच आप दा फॉलिविंग इस्टेट्स इस दा फुडूंग मॉनेस्ट्री सिचुएटेड यानि जो यह आपका फुडूंग मठ है ना यह किस राज्य में इस्तीत है तो देखें यह ज आपको ध्यान में रखना है नेक्स्ट कोशा आपका यहां पर है कि विच एमॉंग दा फॉलिविंग इस दा ओल्डेस्ट माउंटेन हील रेज इन इंडिया यानि निमनलिकित में से जो है कौन सी भारत की सबसे पूरानी परवत पहाड़ी स्रिंखला है तो देखें यह जो प्राइम मिनिस्टर ऑप ब्रिटेन विन ब्रेटिस पार्लियमेंट पास्ड एन इंडिपेंडेंस बिल फूर इंडिया इन जुलाई 1947 यानि जुलाई 1947 में ब्रेटिस संसद ने भारत के लिए एक स्वतंता अधिनियम पारित किया था और उस समय ब्रेटेन यानि यूके के प्रधान मंत्री जो है वो कौन थे तो देखे जुलाई 1947 में जब ब्रेटिस संसद ने भारत के लिए एक स्वतंता अधिनियम पारित किया था उस समय जो ब्रेटेन के प्रधान मंत्री थे ना या आपके क्लिमेंट एटली थे तो क्लिमेंट एटली आपका करेक्ट एंसर हो नेक्स्ट कोशा आपके या पर है कि विट विच आप दा फॉलिविंग इस्टेट्स या फिर यूनियन टेरिटरिस इस दा दुमहल फोक डांस एसोसियेटेड यानि जो या आपका दुमहल लोक जो नेते है ना ये किस राज्य या फिर केंडर साहसित परदेश से जो है ये वेप्स आर रिकोड़ेड बाई एन इंस्ट्रुमेंट इस कॉल यानि भुकम तरंगों को किस एक उपकरन द्वारा जो है रिकोड किया जाता है तो देखे भुकम तरंगों को जो है ये सिस्मो ग्राप से जो है वो रिकोड किया जाता है तो सिस्मो ग्राप आपका करेक्ट नेक्स्ट कोश आपका या पर है कि विच एमांग दा फॉलिविंग फाइनेंसियल इंस्टिटूशन्स वाज नैस्टनलाइजड इन नाइंटीन फॉटीनाइन यानी उनी सो उन्चास में जो है निमनली खित में से किस वित्य संस्थान का जो रास्टे करन किया गया था तो द लिविंग रिवर्स फ्लोज इंटू दा बे और बंगाल यानि निमनली खित में से कौन सी नदी जो है बंगाल की खाड़ी में बहती है तो देखें यह जो आपका बंगाल की खाड़ी में बहता है ना यह आपका क्रिष्टना नदी है तो क्रिष्टना नदी आपका यहां पर करेक्ट एंसर होगा इसके लावा बात कर ले 17 राभी ब्यास यह सब जो नदिया है ना यह आपका अरेबियन सी में जो है यह आपका गिड़ता है नेक्स्ट कोशा आपका यहाँ पर है कि विच कॉजेटी माइक्रो और्गनीजम इस रिस्पॉंसिबल फोर्दा कॉमन कूल एंड इंफ्लुएंजा यानि समान्य सर्दी और इंफ्लुएंजा फ्लू के लिए जो है कौन सा प्रेरग जो है यह सुच में रूप से जिव है ना वो जिम्मेदार होता है तो देखे समान्य सर्दी और इंफ्लुएंजा यानि फ्लू के लिए जो है यह आपका वाइरस ज इमने लिखित में से जो है कौन सी फसल जो है खरीब फसलों का उदारन है तो देखे अगर खरीब के फसलों के उदारन की बात कर ले तो आपका धान यानि चावल, मक्का, ज्वार, बाजरा, मूंग, मूंग फली, गन्ना, सोया बीन, उड़द, तूर, कुल्थी, जूट, सन, कपास, यह सब जो आपके किसके उदारन है, तो यह आपके खरीब फसलों के उदारन है, और देखे आपके उप्सन में जो है कौटन, यानि कपास दिया गया है, तो देखे यह जो आपका कपास है ना, यह खरीब फसलों का उदारन है, तो कपास आपका यहाँ पे करेक्ट answer होगा next question आपका यहां पर है कि सांबर जील के बारे में निम्रे लिखित में से कौन सा कथन जो है वो सही दिया गया है तो देखें यह जो आपका सांबर जील है वो आपका राजस्थान राज्जी में इस्थित है और it is the largest inland salt lake in India यानि यह जो है भारत की सबसे बड़ी अंतर देश यह खारे पानी की जील है तो option 2 जो है आपका यहां पर correct answer हो इसके अलावा मैं आपको बता दू कि चिलका लेक यह जो आपका उड़ी सा राज्जी में है और यह जो आपका चिलका लेक है यह भारत का सबसे खारे पानी की जो है सबसे बड़ी जील है तो यह जो आपका सांबर जील है यह सबसे बड़ी अंतर देश यह खारे पानी की जील है तो यहां चाप्ड धिया नेक्सिप या पर है कि भारत के रास्ट पति की महाभीयों की परकिरिया जो है यह कहां से वहन Körper देंदों सदन में जो है वह सुरु किया जा कता तो option 4 आपका correct answer हो, next question आपके यहाँ पर है कि निमनली खित में से कौन सी गतिवीदियों को जो है अर्थ विवस्ता के दित्य च्छेत्र यानि secondary sector में एक भाग के रूप में जो है वो वर्गी करीद किया जा सकता है, तो देखे secondary sector में जो आपके कौन-कौन से आ जाते हैं, तो farm equipment manufacturing, यानि farm उपकरन वी निर्मान, यह जो आपके secondary sector में आ जाते हैं, तो farm उपकरन वी निर्मान आपके यहाँ पर correct answer होगा, इसके अलावा मैं आपको बता दू कि आपका जो agriculture, यानि जो आपका क्रीसी है या आपका primary sector, यानि जो प्रात्मिक छेत्र में आ जाता है, बैंकिं which date, international day of biological diversity is celebrated, यानि अंतराष्टे जैविविता दिवस जो है, ये प्रतिवर्स किस दिन को मनाय जाता है, तो देखें अंतराष्टे जैविविता की बात कर ले, तो या आपका प्रतिवर्स, ये जो आपका 22 मई को मनाय जाता है, तो 22 मई आपका यहाँ पर correct answer हो, next step का तो देखें ये जो आपका पासी कॉंग की है ना, ये अरुनाचल पर्देश राज्य का जो है, एक फोक डांस है, तो अरुनाचल पर्देश आपका correct answer होगा, next question आपका यहाँ पर है, कि वे औहूंग दा फालिविंग, ड्राप्टेड आर्टिकल 375 आप दे कंस्टिविशन आफ इंडिया, यानि निमनलिकित में से जो है, किसने भारत के संबिधान के अनुचे 370 का जो मसाधा है ना, वो तैयार किया था, तो देखें, अनुचे 370 का जो मसाधा है ना, ये किसके द्वारा जो है, वो तैयार किया गया तो बहुत सारे बच्चे जो है, क्या कर देते तो देखे मैं आपको बता दू कि यह जो आपका गलत हो जाएगा अनुछे 370 का जो महसौदा है ना ये गुपाल स्वामी अयंकर के द्वारा जो है ये तैयार किया गया था और अनुछे 370 के तैया जो है जम्मु कस्मीर को जो एक विसे सराजी का दर्जा दिया गया था लेक एजूकेशन यानि बुनियादी सिच्छा की वर्धा योजना जो है ये किसने जो है वो प्रस्तावित की थी तो देखे वर्धा योजना को जो है या आपका महात्मा गांधी के द्वारा जो है ये प्रस्तावित किया गया था तो महात्मा गांधी आपका करेक्ट एंसर हो नेक्स्ट कोश आप कहा पर है कि which is the source of Krishna river यानि कृष्णा नदी का जो उद्गम अस्थल है ना ये कौन सा है तो देखे कृष्णा नदी के उद्गम अस्थल की बात कर लें तो ये महा बलेश्वर है तो महा बलेश्वर आपका correct answer होगा नेक्स्ट कोश आप कहा पर है कि who is the first Indian American to become governor of state of USA यानि USA के जो है गवर्नर बनने वाले पहले भारतिय अमेरिकी कौन है तो देखे USA के गवर्नर बनने वाले जो पहले भारतिय अमेरिकी है ना या आपके कौन है तो जो बाबी जिंदल है तो बाबी जिंदल आपका correct answer होगा ने बेन हूर ए टेल आपड़ जो Christ ये जो पुस्तक है ना इस पुस्तक के लेखक कौन है तो देखे इस पुस्तक के जो लेखक है ये आपके कौन है तो ये आपके new balance है तो option 3 आपका यहां पर correct answer होगा next question आपका यहां पर है कि which state does not share its boundary with मियानमार या कौन सा राज्य जो है मिया मियानमार के साथ भारत के टोटल चार राज्य जो है वो सीमा साजा करते हैं और वो चार राज्य कौन कों से है तो पहला आपका अरुनाचल परदेश हो गया second आपका नागा लैंड हो गया third आपका मनी पूर हो गया और fourth आपका मिजोरम राज्य हो गया लेकिन ये जो आपक सिक्किम राज्य है ना यह आपका जो है म्यानमार के साथ सीमा साजा नहीं करता है तो सिक्किम आपका यहाँ पर correct answer हो नेक्स्ट को शाप कहा पर है कि which article of the constitution deals with the formation of new states यानि सम्भिधान का कौन सा अनुचेद जो है नए राज्यों के गठन से शंबंदीत है तो देखे अनुचे एकके बारे में तो देखे अनुचेद एक जो है यह संग का नाम और राज्य छेत्र का जो यह उपबंद करता है अनुचेद 2 की बात कर ले तो यह आपका नए राज्यों का परवेश या फिर अस्थापना का जो है यह आपका उपबंद करता है तो यह fact भी आपको ध्यान म रखना है नेक्स्ट कुछ आपके यहां पर है कि क्वांग इस ट्रैडिस्टनल म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट ओफ विच इस्टेट यानि जो यह आपका खूंग है ना यह किस राज्य का जो है एक पारंप्रिक वाद यंत्र है तो देखें यह जो आपका खूंग है ना यह आ इसट जो है तो गहते है उस्ट को इसे एक बाद हैब का जो है एक इसिविलाइजेशन इस नोट इन दर बैंक ऑफ रिवर इंडस यानि निमन लिखित में से जो है सिंदु काटी सब्यता का कौन सा अस्थल जो है ये सिंदु नदी के तड़ पर नहीं है तो देखे बात कर ले अगर सिंदु काटी सब्यता के बारे तो देखे ये जो आपका रोपड है ना ये सिंदु नदी के तड़ पर इस्थित नहीं है तो रोपड आपके यहाँ पर करे यह PRAD Qobartine के द्वारा जो है यह आपका प्रस्तावित किया गया था तो PRAD Qobartine आपका यहाँ पे करेक्ट एंसर हो नेक्स्ट कोश्छ आपका आपर है कि related area of golden revolution is यानि स्वर्न करांती का जो संबंद है ये किस छेत्रे से है तो देखे स्वर्न करांती के बात कर लें तो ये आपके फल के उतपादन से संबंदीत है तो फल आपका यहाँ पे correct answer होगा और आज का जो आपका last question है जिसका जबाब जो है आपको comment box में देना है कि भारत के संबिधान के जो है किस अनुछेद में अंतराश्टे सांती और सुरचा को जो है पद्दो उनती देने पर राज्य नीती के नीती नीति निदे सक सिधानत जो है वो दिये गया है आपके option में अनुछेद 51, अनुछेद 69, अनुछेद 62, अनुछेद 49 तो अगर आप real में त् पाने के लिए जो है चैनल को सब्सक्राइब जरू कर दिएगा तो मिलते नेक्स टोड़ें तर तक थांक्यू ओल देप